Good morning everyone. आज है fourteen December दो हज़ार तेईस, दिन है गुरुवार। दोस्तों, आज के दिन से रिलेटेड जो भी न्यूज़ हैं जो कि हमारे U P S C I A S exam के लिए इम्पोर्टेंट हैं, वो सारी जो भी अपना सोर्स है, the Hindu हो गया, इंडियन एक्सप्रेस हो गया, पी आई बी है, डाउन टू अर्थ है, है ना, तो इन सारे सोर्सेज से जो भी न्यूज़ थे जो हमारे एग्ज़ाम के लिए काम के हैं उसको हम लोग यहाँ पर लेकर के आए हैं। ये वीडियो आपको सुबह पाँच बजे रोज़ मिल जाया करेगा। चलिए देखें एक बार क्या क्या न्यूज़ हमको आज डिस्कस करना है। तो देखिए दोस्तों, इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है जो कि एक्सप्लेन्ड सेक्शन में आया हुआ है, ठीक है। ये हमारे जी एस थ्री पेपर का पार्ट है। किसके बारे में है दोस्तों? महत्वपूर्ण खनिजों के बारे में है। केंद्र सरकार के कुछ रूल्स आए हैं, उसको हम लोग देखेंगे। उसके बाद दोस्तों एक और आर्टिकल है, इंडियन एक्सप्रेस का ही है, ठीक है। इसमें क्या है दोस्तों कि इटली का जो अभी एक्शन है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के ऊपर में, उसके बारे में है। तीसरा अगर हम लोग देखेंगे तो पी एम जनमन योजना जो है, जो कि the Hindu में छपा है, ठीक है, इसीलिए महत्वपूर्ण है हमारे एग्ज़ाम के लिए, इसको भी देखना है। तो एक एक करके हम लोग सारे आर्टिकल्स को देखेंगे। देखिए दोस्तों, हम लोग जो भी है चीज़ों को एक डेली मैप प्रैक्टिस से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमारे प्रीलिम्स के एग्ज़ाम में कम से कम सात से आठ क्वेश्चन डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मैपिंग से ही होते हैं, ठीक है। तो एक अगर हम लोग डेली एक प्रैक्टिस कर रहे हैं तो धीरे धीरे क्या है, हमारा जो मैपिंग का सेक्शन है वो मजबूत हो जाएगा, ठीक है। मैंने आपको बता दिया है, पहला महत्वपूर्ण खनिज होगा, दूसरा फिर बी आर आई इनिशिएटिव के बारे में देखेंगे, तीसरा पी एम जनमन योजना के बारे में, और चौथा जो है हमारा सेक्शन, हम लोग प्रीलिम्स और मेंस के जो पी वाई क्यूज़ हैं जो कि आर्टिकल से ही रिलेटेड हैं, जो पहले भी उससे क्वेश्चन बन चुका है, उसको देखेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक और चीज़ है कि अगर आपको इस क्लास की pdf चाहिए होगी तो आप हमारे telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। आप सर्च करिएगा Kelo I A S academy तो आपको हमारे चैनल मिल जाएगा। अदरवाइज़ दोस्तों डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप वहां पर भी जा कर के telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और pdf को वहीं वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों, मैपिंग वाले सेक्शन से स्टार्ट करते हैं चीज़ों को। देखिए अभी कुछ टाइम से दोस्तों सोलोमन द्वीप जो है ये न्यूज़ में बना हुआ है। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है दोस्तों कि जो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी है, ठीक है, उसका एक प्रतिमंड प्रतिनिधि मंडल है। अब उसने क्या किया है, सोलोमन द्वीप का दौरा किया है। अब आपको पता है कि जो चाइना की एक्टिविटी है इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ज़्यादा है और वो भारत के लिए कहीं ना कहीं एक थ्रेट है। इसीलिए यू पी एस सी में इस लोकेशन पे क्वेश्चन बनना बहुत सामान्य सी बात है, इसीलिए हम लोग इसको देखते हैं। देखिए दोस्तों, मैप में आप लोगों ने ऑस्ट्रेलिया का लोकेशन देखा होगा, ठीक है।
ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में, नॉर्थ मतलब कि ऊपर साइड में आपको एक छोटा सा आइलैंड दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर है सोलोमन आइलैंड। इसके आसपास आप देख सकते हैं इक्वेटर इसके थोड़े से ऊपर से गुजर रहा है, इससे नहीं गुजर रहा है, ये भी ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया से नॉर्थ में है और साउथ पैसिफिक ओशन में है, यानी कि प्रशांत महासागर के जो दक्षिणी भाग है उसमें है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हमारे आर्टिकल्स को बारी बारी। देखिए दोस्तों, पहला आर्टिकल मैंने आपको बताया जी एस थ्री पेपर से रिलेटेड है। इसके कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसे हैं जो कि हमारे प्रीलिम्स के लिए इम्पॉर्टेंट हैं और कुछ ऐसे हैं जो मेंस के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। तो दोनों चीज़ों को साथ में लेके चलेंगे, देखते हुए चलते हैं। The Indian express में न्यूज़ छपी है और एक्सप्लेन सेक्शन में है, तो यहाँ से क्वेश्चन फ्रेम होता ही होता है, इसीलिए हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है। न्यूज़ क्या है दोस्तों, अगर देखें तो जो माइनिंग के लिए जो क्रिटिकल मिनरल्स होते थे उस पर सरकार अभी नए नियम लेकर के आ गई है, ठीक है। और तीस ऐसे खनिज हैं जिनको सरकार ने क्रिटिकल, ये जो क्रिटिकल मिनरल है उसका दर्जा दिया है। तो वो क्या है और क्या नहीं, और ये सारी जो चीज़ें हैं उसको हम लोग बारी बारी डिस्कस करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले समझना पड़ेगा कि इतना ज़्यादा इसके बारे में बात क्यों हो रही है। तो आप देखेंगे कि हाल ही में भारत सरकार ने महत्वपूर्ण खनिजों की पहली नीलामी है दोस्तों, इसीलिए भी ये महत्वपूर्ण है। पहली नीलामी जिसमें निजी क्षेत्रों को बिक्री के लिए बीस ब्लॉक्स की पेशकश की गई है, ठीक है। शुरू करके खनन क्षेत्र में एक बड़ा कदम उठाया है। इसका मतलब है दोस्तों कि पहली बार प्राइवेट सेक्टर्स को भी क्या है कि जो महत्वपूर्ण खनिज है उनकी माइनिंग का अधिकार दिए दिया जा रहा है। नीलामी के थ्रू ये सब चीज़ें मिलती हैं, कैसा प्रोसेस होगा उसको भी हम लोग आगे देखेंगे। चलिए देखिए, पहले समझते हैं कि महत्वपूर्ण खनिज की जो पहली नीलामी है इसमें मेन पॉइंट्स क्या क्या हैं। तो देखिए, ऐसा पहली बार है कि लिथियम अयस्क के खनन से संबंधित अधिकार निजी क्षेत्रों को प्रदान किए जा रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आपको याद रखना है कौन सा अयस्क है, तो वो है लिथियम, ठीक है। इन ब्लॉकों में अन्य खनिज खनिजों में निकेल, तांबा, मोलिब्डेनम और दुर्लभ मृदा तथा शामिल हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। आगे देखें दोस्तों, खान मंत्रालय के अनुसार बीस खनिज ब्लॉक आठ राज्यों में विस्तृत हैं, जिसमें सबसे अधिक ब्लॉक यानी कि सात ब्लॉक अकेले तमिलनाडु में है, ठीक है। इसीलिए आपको ये पॉइंट भी बिल्कुल याद रखना है, ठीक है। इसको अच्छे से याद रखिएगा, इस पे क्वेश्चन बनने का चांस है। प्रत्येक ब्लॉक के अधिकार अलग अलग हैं। इनमें से चार ब्लॉकों को खनन लाइसेंस के लिए नीलामी नीलाम किया गया है, ठीक है, जिसमें लाइसेंसधारी को तत्काल खनन कार्य करने की अनुमति मिल जाती है, जबकि शेष सोलह ब्लॉकों की नीलामी समग्र लाइसेंस के लिए की जा रही है, जिससे जिससे खनन और भूवैज्ञानिक अन्वेषण की अनुमति मिलती है।
कुछ नहीं दोस्तों, बहुत सिंपल सी बात यहाँ पे की गई है। अगर अपन यहाँ पे समझें तो देखिए कुल मिला के बात यह है कि जो भी ब्लॉक है सबके लिए सेम रूल नहीं है, सबके लिए रूल्स अलग अलग हैं, ठीक है। इसमें लाइसेंस जिसके पास होगा उसको तत्काल परमिशन मिल जाता है, और जो बाकी के लोग हैं उनको समग्र लाइसेंस लेना पड़ता है, ठीक है, जिसमें खनन भी कर सकते हैं वो, और जो उनका रिसर्च वगैरह है जियोलॉजिकल लेवल पे वो भी चीज़ें वो कर सकते हैं। हालांकि इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बस आपको ये याद रखना है कि प्रत्येक ब्लॉक के लिए अधिकार जो हैं वो अलग अलग हैं, ठीक है। आगे देखिए कि ऐसा क्यों है, सरकार अब इस तरीके से जो एक्शन क्यों ले रही है उसके बारे में थोड़ा सा समझते हैं। देखिए, सरकार द्वारा तीस खनिजों को महत्वपूर्ण घोषित किए जाने एवं खनन कानूनों के में संशोधन के बाद महत्वपूर्ण खनिजों की नीलामी का कार्य शुरू किया गया है। इसका मतलब है दोस्तों कि सरकार ने सबसे पहले तो तीस ऐसे खनिज हैं जिनको महत्वपूर्ण घोषित कर दिया है, ठीक है, और उसके बाद जो पुराना कानून था, ठीक है, खान और खनिज विकास विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन, इसमें क्या हुआ है, संशोधन कर दिया है, ठीक है। दो हज़ार तेईस ये नया एक्ट आया है और संशोधन करके तीस खनिजों को महत्वपूर्ण खनिजों के रूप में चिन्हित किया है। यह संशोधन केंद्र सरकार को इन खनिज इन खनिजों के ब्लॉक की नीलामी करने का अधिकार प्रदान करते हैं। तो अब दोस्तों आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो महत्वपूर्ण खनिज हैं उनके नीलामी का अधिकार किसके पास है, तो अधिकार केंद्र सरकार के पास में है, ठीक है। कहाँ से ये अधिकार केंद्र सरकार को मिला है, तो उनको मिला है खान और खनिज अधिनियम दो हज़ार तेईस से, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। इसके बाद देखते हैं दोस्तों कि जो प्रीलिम्स के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि आखिर कौन कौन से खनिज हैं जिनको महत्वपूर्ण खनिज माना जाता है। तो इनको तीस टोटल इनका नंबर है थर्टी। यहाँ पे दो तीन बार आपको इसको देखना पड़ेगा क्योंकि एग्ज़ाम में छः सात ऑप्शन एक साथ होंगे और आपको सेलेक्ट करना होगा कि कौन कौन से खनिज जो है वो महत्वपूर्ण है। तो देखिए, पहला है एंटीमनी, दूसरा है बेरिलियम, फिर बिस्मथ है, cobalt, copper, gallium, germanium, graphite, hafnium, indium, lithium, molybdenum, niobium, nickel, फिर पीजीई है, phosphorus, potash, R E E, फिर rhenium, silicon, strontium, tantalum, tellurium, tin, titanium, tungsten, vanadium, zirconium, selenium और कैडमियम, ठीक है दोस्तों। ये चीज़ आपको याद करना पड़ेगा, थोड़ा मेहनत का काम है, लेकिन डायरेक्ट क्वेश्चन इससे बन जाएगा, तो आप आश्वस्त रहें, इसको अच्छे से याद कर लें क्योंकि एक दो क्वेश्चन तो खनिज के कंफर्म है कि आना ही आना है, और क्योंकि ये महत्वपूर्ण संशोधन है इसीलिए हो सकता है कि सीधा इसी से क्वेश्चन बन जाए, इसको छोड़ने का रिस्क मत लीजिएगा। अब देखिए, बोली लगाने वालों द्वारा प्रदान किए गए खनिज प्रेषण मूल्य के उच्चतम प्रतिशत को जो है बिल्डिंग का आधार माना जाता है, ठीक है। इसका मतलब है कि जो भी प्रेषण मूल्य जब बोली लगेगी तो क्या होगा, कि जब खनिज का जो प्रेषण मूल्य है, यानी उसको जब भेजने वाला जो वैल्यू है वो जो सबसे ज़्यादा होगा ना, उसी को आधार मान लेंगे, ठीक है। और उसके बाद से फिर बोली चालू होगा वहाँ पर, ठीक है। क्योंकि देखिए कभी भी नीलामी होती है तो एक बेस प्राइस होता है कि सौ रुपये है, अब इसके ऊपर आपको नीलामी लगानी है, ठीक है। और देखेंगे तो जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण है, इसके द्वारा देश भर में महत्वपूर्ण खनिज भंडारों की सक्रिय रूप से खोज की जा रही है। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जो भी खनिज संसाधन है भारत में, उनका जो खोज करने का काम है वो कौन करता है, तो वो काम करती है भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, ठीक है। इसके बारे में भी आप गूगल करके थोड़ा सा डिटेल में पढ़िएगा कि ये क्या चीज़ है, इसका गठन कब हुआ था, है ना, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, क्योंकि ऐसे प्रश्न आपने देखा होगा पिछले साल के प्रश्नों में लगातार बनते रहे हैं। तो ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, सिर्फ आर्टिकल पढ़ना काफ़ी नहीं है, और भी जो बाकी चीज़ें हैं इसके आसपास की, हमको सारी चीज़ों को अच्छे से समझ के चलना है, कहीं से भी कोई चीज़ छूटनी नहीं चाहिए, ठीक है। तब जाके जो तैयारी है वो एग्ज़ाम के लिए हो पाएगी परफेक्टली, ओके। देखिए महत्वपूर्ण खनिज हैं क्या एक्चुअल में, पहले ये भी समझना ज़रूरी है कि सरकार इनको क्यों महत्वपूर्ण खनिज बोल रही है। तो देखिए आर्थिक विकास और राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए आवश्यक खनिजों को महत्वपूर्ण खनिज कहा जाता है, ठीक है। चुनिंदा भौगोलिक स्थानों में इनके निष्कर्षण अथवा प्रसंस्करण की मात्रा या फिर इनकी उपलब्धता से आपूर्ति श्रृंखला में व्यवधान भी उत्पन्न हो सकता है। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी कि आर्थिक और राष्ट्रीय दोनों तरीके से महत्व महत्व के हैं, ठीक है। अब देखिए महत्वपूर्ण खनिजों की घोषणा के बारे में। यह एक परिवर्तनीय प्रक्रिया है जो समय के साथ नई प्रौद्योगिकियों, बाजार गतिशीलता तथा भू राजनीतिक स्थितियों के साथ विकसित होती रही है, ठीक है। विशिष्ट परिस्थितियों और प्राथमिकताओं के आधार पर विभिन्न देशों में विभिन्न महत्वपूर्ण खनिज उपलब्ध हो सकते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा अथवा आर्थिक विकास में उनकी भूमिका के मद्देनज़र अमेरिका ने पचास खनिजों का महत्वपूर्ण घोषित किया, ठीक है। अमेरिका में इनका नंबर पचास है और हमारे यहाँ क्या है दोस्तों, तीस है। जापान के लिए अगर आप देखेंगे तो इकतीस है, यू के के लिए अट्ठारह है, यूरोपीय संघ के लिए चौंतीस और कनाडा के लिए इकतीस है। ये चीज़ें याद नहीं रखनी है, मोटा मोटा बात जो आपको समझना है वो ये है कि हर देश महत्वपूर्ण खनिजों का जो लिस्ट है उसको घोषित करता है अपने यहाँ पे। क्यों करता है? क्योंकि जो ऐसे खनिज हैं जो उनके आर्थिक विकास और राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए ज़रूरी हैं, वैसे खनिजों को वो नोटिफाई कर देते हैं ताकि उनका रेगुलेशन, उनकी माइनिंग है ना, और उनसे संबंधित जो भी नीतियाँ हैं उन पर अच्छे से कार्य हो सके, ठीक है। यहाँ तक समझ रहे हैं दोस्तों? यहाँ तक ये वाला जो स्लाइड है इसमें मेन मेन पॉइंट जो है मैं आपने मैंने आपको बता दिया है कि आप बस आप ये समझें कि महत्वपूर्ण खनिज का मतलब होता क्या है, ठीक है। चलिए अब आगे का देखते हैं।
ये अब थोड़ा सा मेंस स्पेसिफिक चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। मैंने जो आपको बताया कि जो थर्टी खनिज है वो तो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो गया। नीलामी कौन घोषित करता है? केंद्र सरकार करती है, ठीक है, ये भी आपको समझ में आ गया। लेकिन मेंस में वैसा क्वेश्चन नहीं बनेगा। मेंस में क्वेश्चन क्या बनेगा कि महत्वपूर्ण खनिज जो है वो भारत के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, है ना, उन चीज़ों को को आपको वहाँ पे एग्ज़ाम में लिख के आना है। तो देखिए, सबसे पहले तो आर्थिक विकास में कैसे हाईटेक इलेक्ट्रॉनिक्स, दूरसंचार, परिवहन और रक्षा जैसे उद्योग जो हैं इन खनिजों पर काफ़ी निर्भर हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त सौर पैनल, पवन टरबाइन, बैटरी तथा इलेक्ट्रिक वाहनों जैसे हरित प्रौद्योगिकियों के के लिए उपयोग जो है महत्वपूर्ण खनिज आवश्यक है, ठीक है। भारत में इन क्षेत्रों में घरेलू मांग और दक्षता को देखते हुए उनकी वृद्धि से रोजगार सृजन, आय सृजन एवं नवाचार को बढ़ावा मिल सकता है, ठीक है। तो आपको ये मोटा मोटा पॉइंट याद रखना कि आर्थिक विकास के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी पॉइंट्स तो आप खुद से इसको लिख सकते हैं, ठीक है। फिर राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए इम्पोर्टेंट है, कैसे? देखिए ये जो खनिज है ये अंतरिक्ष हो गया, रक्षा, एरोस्पेस और परमाणु अनुप्रयोग के लिए आवश्यक है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, जो स्पेस टेक्नोलॉजी होगी, डिफेंस हो गया, एरोस्पेस है, परमाणु के लिए भी आपको पता है कि यूरेनियम वगैरह का ज़रूरत पड़ता है। तो इस तरीके के जो हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा वाले जो क्षेत्र हैं, ठीक है, उनमें भी खनिजों का योगदान बहुत ज़्यादा है। फिर पर्यावरणीय धार धारणीयता के बारे में बात करें, यानी कि पर्यावरण के कंटेक्स्ट में कैसे इम्पोर्टेंट है। तो देखिए, स्वच्छ ऊर्जा और कम कार्बन वाली अर्थव्यवस्था की ओर संक्रमण के अभिन्न अंग हैं, जो जीवाश्म ईंधन एवं ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन पर भारत की निर्भरता को कम करने में मदद करते हैं। जैसे आपने सुना होगा लिथियम आयन बैटरी है, है ना, तो जो बैटरीज बन रही हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक वाहन है, उसमें जो बैटरी यूज़ कर रहे हैं हम लोग, उसमें लिथियम मेन कंपोनेंट है, ठीक है। तो वैसी बैटरीज बनाने के लिए हमको लिथियम चाहिए और लिथियम को सरकार ने महत्वपूर्ण जो हमारे खनिज है उसमें नोटिफाई भी किया हुआ है। फिर आप देखेंगे भारत दो हज़ार तीस तक चार सौ पचास गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता प्राप्त करने की प्रतिबद्धता जताई है, ठीक है, ये बात भी आपको पता होगी। अभी ये जो सी ओ पी की मीटिंग्स होती है U N F triple C की, वहाँ पे भारत ने ये बात कही थी कि हमारा ये टारगेट है, ये टारगेट आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप मेंस में यूज़ कर सकते हैं अपने कंक्लूज़न में या फिर इंट्रोडक्शन में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और देखते हैं आगे कि भारत के सामने अब चुनौती क्या है। देखिए दोस्तों, मेंस का जो क्वेश्चन होता है आमतौर पे वो महत्व पूछते हैं, चुनौती पूछते हैं और समाधान पूछते हैं, ठीक है। तो आपको भी अपनी तैयारी शुरू से वैसी पढ़नी है कि आपको हर चीज़ पॉइंट टू पॉइंट पता हो कि चुनौती क्या है, लाभ क्या होगा, इसका महत्व क्या है, अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए क्या है चुनौती। पहली चुनौती तो है दोस्तों रूस यूक्रेन संघर्ष का प्रभाव, ठीक है। रूस विभिन्न महत्वपूर्ण खनिजों का एक प्रमुख उत्पादक है, जबकि यूक्रेन के पास लिथियम, कोबाल्ट, ग्रेफाइट और दुर्लभ मृदा तत्वों का भंडार है। दोनों देशों के बीच चल रहे संघर्ष से महत्वपूर्ण खनिजों की आपूर्ति श्रृंखलाओं पर प्रभाव पड़ा है। तो इस चीज़ को आप वहाँ पे बिल्कुल लिख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। दूसरा, सीमित घरेलू। और अगर आगे देखेंगे दोस्तों तो भारत जो है लिथियम और निकिल जैसे महत्वपूर्ण खनिजों के लिए आयात पर काफ़ी निर्भर है। आयात निर्भरता के संदर्भ में देखें तो लिथियम और निकिल के लिए सौ प्रतिशत और तांबे के लिए तिरानवे प्रतिशत है। इसका मतलब कि हम लोग लिथियम और निकिल जो है पूरा पूरा बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं, घरेलू स्तर पे इसका उत्पादन शून्य है, है ना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है दोस्तों। इसको आप मेंस के पेपर में भी यूज़ कर सकते हैं और प्रीलिम्स के लिए एक फैक्ट के रूप में भी पूछा जा सकता है, ध्यान रखना है आपको। तीसरा चैलेंज देखें तो खनिजों की बढ़ती मांग, नवीकरणीय ऊर्जा प्रौद्योगिकियों के विनिर्माण और इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की ओर संक्रमण के लिए तांबा लगेगा, मैग्नीज, जस्ता लगेगा, लिथियम लगेगा, है ना, कोबाल्ट जैसे खनिजों एवं दुर्लभ मृदा तत्वों की बड़ी मात्रा में आवश्यकता होती है। अब वही बात है दोस्तों कि अगर हमने फैक्ट्री लगा दी है, आपको पता है कि भारत में अभी आज के टाइम पर आप देखेंगे तो ओला जैसी जो इलेक्ट्रॉनिक स्कूटी है बहुत पॉपुलर हो गई हैं, और फोर व्हीलर में भी आप देखेंगे तो ई व्हीकल्स का जो अब रोल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। आजकल लोग खुद चाह रहे हैं कि वो पेट्रोल डीजल वाली गाड़ी ना लेकर के इलेक्ट्रॉनिक वाहन लें, तो डिमांड तो बढ़ रही है। अब ऐसे में बढ़ती डिमांड को पूरा करने के लिए उत्पादन भी उस स्तर पे करना पड़ेगा, तो ये चैलेंज बहुत बड़ा है हमारे सामने, ठीक है। और देखेंगे आप तो ये तीनों चीज़ें आपस में कहीं ना कहीं लिंक भी हो रही है, है ना, तो आपको याद रखने में आसानी भी रहेगी इस चीज़ को, ठीक है दोस्तों। तो अब देखिए अगर फाइनल जो स्टेटमेंट है इस पूरे आर्टिकल के ऊपर कि अब कैसा भारत को क्या करना है आगे, क्या नहीं करना है, तो देखिए भारत के पास महत्वपूर्ण खनिजों के रणनीतिक प्रबंधन के माध्यम से अपने अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और साझेदारी को मजबूत करने का सुनहरा अवसर है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के नेतृत्व में खनिज सुरक्षा साझेदारी जैसी पहल में भाग लेकर भारत वैश्विक महत्वपूर्ण खनिज आपूर्ति श्रृंखला की स्थापना में योगदान दे सकता है। ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, जापान और दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों के साथ द्विपक्षीय समझौते महत्वपूर्ण खनिजों की खोज, विकास, प्रसंस्करण तथा व्यापार में भारत की स्थिति को बेहतर बनाने में काफ़ी मदद कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये तो निष्कर्ष थोड़ा सा बड़ा है, पर यहाँ पे जैसे खनिज सुरक्षा साझेदारी है, इस तरीके के शब्दों को आप थोड़ा ध्यान में रखेंगे, इसको अपने आप मेंस के आंसर भी लिख के आएंगे तो थोड़ा अच्छा प्रभाव बनेगा, है ना। ठीक है दोस्तों, हमने हमारा पहला आर्टिकल डिस्कस किया जो कि इंडियन एक्सप्रेस से रिलेटेड था। ठीक है, अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को थोड़ा लाइक करिए दोस्तों, और कमेंट ज़रूर करिएगा, बताइएगा आपको वीडियो कैसी लग रही है। चलिए देखते हैं हमारे नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है उसको। अगला टॉपिक दोस्तों the Hindu का है। ठीक है, governance G S two paper से रिलेटेड है ये, पी एम जनमन योजना के बारे में। ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे न्यूज़ की हेडलाइन तो है कि what does a special package means for particularly vulnerable tribal groups. और दोस्तों इस चीज़ से प्रीलिम्स में दो बार क्वेश्चन बना हुआ है। ठीक है, तो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है ये। सब ऐसे टॉपिक है दोस्तों जो आप छोड़ के नहीं जा सकते। ठीक है, आपको अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब ये कि आपको इन सारी चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। यही है तैयारी जो मेन जो आपको एग्ज़ाम में आपका पढ़ा हुआ वहाँ पे रिप्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो आपको ये सब चीज़ों का ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं आर्टिकल किस बारे में और क्या बात करता है। यहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत सारे न्यूज़ में भी इसको कवर किया गया है लगातार। ठीक है, देखिए चर्चा में क्यों है। हाल ही में जनजातीय कार्य मंत्रालय ने महत्वाकांक्षी प्रधानमंत्री जनजा जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान, जिसको पीएम जनमन का नाम दिया गया है, पर प्रकाश डाला। ठीक है, जो पी वी टी जी हैं उनके उत्थान के उद्देश्य से यह पहल उनकी अनूठी चुनौतियों का समाधान करने तथा उज्जवल भविष्य के लिए आवश्यक बुनियादी ढांचा प्रदान करने की क्षमता रखती है। कुल मिलाकर के बात यह कि ये जो योजना है इसके बारे में जनजातीय कार्य मंत्रालय ने बात की है, तो अब इसको हमको डिटेल में देखना पड़ेगा। ठीक है, देखिए योजना क्या है इसको समझते हैं बारी बारी। एक एक चीज़ को दोस्तों थोड़ा आराम से समझेंगे बिना हड़बड़ी के। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक्स को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पे हड़बड़ा के ऐसा नहीं करना कि जल्दी जल्दी में बस आपने भी वीडियो को देखा मैंने भी वीडियो बनाया और डाल दिया, ऐसा नहीं है। चीज़ों को समझ के ही जाना पड़ेगा आगे, तब फिर हर चीज़ का जो पर्पज़ है वो पूरा हो पाएगा। देखिए इसका परिचय समझते हैं। पीएम जनमन एक सरकारी योजना है जिसका उद्देश्य जनजातीय समुदाय को मुख्यधारा में लाना है। ठीक है, यह योजना केंद्रीय क्षेत्र तथा केंद्र प्रायोजित योजनाओं के एकीकरण है। ठीक है, जनजातीय कार्य मंत्रालय द्वारा राज्य सरकारें सरकारों एवं पी वी टी जी समुदायों के सहयोग सहयोग से कार्यान्वित की जाएगी। इसका सिंपल सा मतलब ये है दोस्तों कि इसमें राज्य सरकारों का भी सहयोग होगा और केंद्र का जो जनजातीय कार्य मंत्रालय है वो भी सहयोग करेगा, यानी कि मिल बांट के काम होगा इसमें। ये बात आपको याद रखना है। ठीक है, देखिए, यह योजना नौ संबंधित मंत्रालयों द्वारा देखरेख किए जाने वाले ग्यारह महत्वपूर्ण कार्य प्रणालियों पर ध्यान केंद्रित करेगी, जो पी वी टी जी वाले गांव मौजूद योजनाओं के कार्यान्वयन को सुनिश्चित करेगी। यानी कि आप देखेंगे इसमें नौ मंत्रालय जो हैं आपस में कोऑर्डिनेशन करेंगे, ठीक है। इसमें पी एम आवास के तहत सुरक्षित आवास, स्वच्छ पेयजल तक पहुंच, बेहतर स्वास्थ्य लाभ, शिक्षा, पोषण, सड़क एवं दूरसंचार कनेक्टिविटी के साथ साथ स्थायी आजीविका के अवसर सहित विभिन्न क्षेत्र शामिल हैं। ठीक है दोस्तों, इसीलिए क्या है कि इसमें नौ मंत्रालय जो है उनको कोऑर्डिनेशन करना पड़ रहा है, क्योंकि पी एम आवास के लिए अलग मंत्रालय काम कर रहे हैं, स्वच्छ पेयजल के लिए अलग मंत्रालय है, ठीक है, फिर आपका स्वास्थ्य के लिए अलग मंत्रालय है, शिक्षा के लिए अलग है, है ना। तो सारा जो भी चीज़ है जो कि बेसिक ज़रूरतें होनी चाहिए किसी भी व्यक्ति के लिए, है ना, एक गरिमापूर्ण जीवन के लिए जो संसाधन आपके पास होने चाहिए, उन संसाधनों को जनजातीय समुदाय तक पहुंचाने के लिए पी एम जनमन योजना लाई गई है, ठीक है। इस योजना में वन उपज के व्यापार के लिए वन धन विकास केंद्रों की स्थापना, यानी कि रोजगार की भी व्यवस्था कर रहे हैं, ठीक है। एक लाख घरों के लिए ऑफ ग्रिड सौर ऊर्जा प्रणाली, सौर स्ट्रीट लाइट की भी व्यवस्था शामिल है, ठीक है। इस योजना में पी वी टी जी के साथ भेदभाव एवं उनके बहिष्कार के विविध व प्रतिच्छेदन रूपों का समाधान कर राष्ट्रीय एवं वैश्विक विकास में उनके अद्वितीय व मूल्यवान योगदान को मान्यता और महत्व देकर पी वी टी जी के जीवन की गुणवत्ता तथा कल्याण में वृद्धि होने की उम्मीद है। तो आपको बेसिकली याद रखना है कि योजना जो है जनजातीय कार्य मंत्रालय और बाकी राज्य सरकारों के सहयोग से होगा। विभिन्न मंत्रालय इसमें क्या करेंगे, अपना अपना योगदान देंगे, ठीक है। चलिए और देखते हैं आगे क्या है कि इसमें आप जो प्रॉब्लम्स होंगी, है ना, जो समस्याएं हैं उनको हम लोग देखते हैं कि योजना तो बहुत अच्छी है, हमने समझ लिया, सरकार की सोच बहुत अच्छी है कि जनजातीय समुदाय को मुख्य धारा में भी लाना और जो भी उनकी ज़रूरतें हैं उनको पूरा करना, ठीक है। लेकिन ये चीज़ें इतनी आसान नहीं है। क्यों नहीं है, क्या चैलेंजेस फेस करना पड़ेगा गवर्नमेंट को, उसको समझते हैं हम लोग। क्योंकि आप भी आई ए एस बनेंगे तो आपको अल्टीमेटली इन्हीं प्रॉब्लम्स को डील करना है वहाँ पर बैठ के, है ना। तो आपको पहले से आइडिया होना ही चाहिए। तो देखिए, पी वी टी जी पर अद्यतन डेटा यानी कि जो अपडेटेड डेटा है की कमी एक महत्वपूर्ण चुनौती है, ठीक है। मतलब डाटा नहीं है, क्योंकि पी वी टी जी के लिए अंतिम उपलब्ध जनगणना डेटा का जो दो हज़ार एक का है वो है, ठीक है, जिसके अनुसार इन समुदायों से संबंधित लोगों की कुल संख्या लगभग सत्ताईस लाख के आसपास थी। यानी कि जो डाटा है, डाटा की कमी है, डाटा बहुत पुराना है, दो हज़ार एक का है। अभी क्या चल रहा है दोस्तों, दो हज़ार तेईस।
जो कि अब चौबीस होने वाला है। तो कितना पुराना डाटा है, बाईस तेईस साल पुराना डाटा है। तो इसमें अब सरकार किस तरीके से एक्शन लेगी बिना जानकारी के कि लोग कहाँ पर हैं, कितने हैं, ये पता ही नहीं है तो, है ना। फिर देखिए, जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने आधारभूत सर्वेक्षण का कार्य शुरू कर दिया है, लेकिन पी वी टी जी आबादी एक सटीक और वर्तमान डेटा सेट संकलित किया जाना बाकी है। यानी कि ये काम तो कर रहे हैं पर अभी भी इसमें टाइम लगेगा। वर्ष दो हज़ार बाईस में सामाजिक न्याय और अधिकारिता पर संसदीय स्थायी समिति को प्रस्तुत जनसंख्या डेटा वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना पर आधारित था और इसे महाराष्ट्र, मणिपुर एवं राजस्थान की पी वी टी जी जनसंख्या शामिल नहीं थी। यानी कि कुल मिला के दोस्तों यहाँ पे जो पूरा पूरा बात किया जा रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक, वो पूरा कुल मिला के एक ही बात है कि इनके पास डाटा का बहुत कमी है, ठीक है। विभिन्न क्षेत्रों में पी वी टी जी की ज़रूरतों एवं क्षमताओं को लेकर जटिलता एवं विविधता तथा अनुकूलित और लचीले दृष्टिकोण की आवश्यकता रहेगी यहाँ पर, है ना। मुख्य धारा मुख्य धारा के समाज और राज्य में पी वी टी जी द्वारा सामना किए जाने वाले कलंक और भेदभाव तथा हितधारकों एवं जनजाति जनता के बीच संवेदनशीलता और जागरूकता बढ़ाने की आवश्यकता है। पहला देखिए चैलेंज दोस्तों डाटा के लेवल पे है। दूसरा, लोगों के बीच संवेदनशीलता बढ़ाने की ज़रूरत है। तीसरा देखेंगे तो जो ये पी वी टी जी है इनकी ज़रूरत और क्षमताएं जो हैं वो अलग अलग हैं, ठीक है, उसके प्रति लचीला दृष्टिकोण अपनाना ही पड़ेगा। केंद्र और सरकार जो राज्य सरकारें हैं उनकी मौजूदा योजनाओं और कार्यक्रमों के साथ योजना का समन्वय, अभिसरण तथा संसाधनों और सेवाओं के प्रभावी एवं कुशल वितरण और उपयोग को सुनिश्चित करना आवश्यक है। इसका मतलब है दोस्तों कि देखिए केंद्र सरकार की भी और अलग अलग राज्य सरकारों की भी, जैसे छत्तीसगढ़ है तो जनजाति बहुल्य राज्य है, वो जनजाति बहुत ज़्यादा है वहाँ पर, तो ऐसे में आपको ये करना पड़ेगा कि जो भी उनके यहाँ पे जो भी योजनाएं चल रही है उन योजनाओं को पी एम जन के मन जो पी एम जनमन योजना है इसके साथ कोऑर्डिनेशन कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा। और जो कोऑर्डिनेशन का काम होता है ना दोस्तों बहुत टफ होता है। आप खुद सोचिए कि आप और आपका रूममेट बस दो लोग रहते हैं साथ में, फिर भी कितना कुछ ऐसा होता है कि चीज़ें आपस में जम नहीं पाती है, कभी किसी बात के लिए दिक्कत, कभी किसी बात के लिए दिक्कत, है ना। जबकि जो पर्सनल छोटा मोटा काम है रूम का, बस उसी को लेके दिक्कत हो जाता है। तो तो इतनी बड़ी योजना है और सरकार के इतने बड़े बड़े मंत्रालय हैं, केंद्र सरकार के भी और अलग अलग राज्य सरकारों के भी, तो ऐसे में कोऑर्डिनेशन जो है बहुत टफ काम है और बहुत इंपॉर्टेंट चैलेंज है, मेन चैलेंज कोऑर्डिनेशन के लेवल पे आप देख सकते हैं। अब देखते हैं दोस्तों कि ये जो पी वी टी जी है, विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय समूह, ये है क्या, इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, क्वेश्चन इससे बना हुआ है। तो देखिए वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में, ठीक है, यानी कि बहुत टाइम हो गया इसको, ढेबर आयोग ने ये आयोग का नाम भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। आदिम जनजातीय समूह को एक विशेष श्रेणी के रूप में स्थापित किया, जिसमें घटती या स्थिर आबादी, पूर्व कृषि प्रौद्योगिकी का उपयोग, आर्थिक पिछड़ेपन और कम साक्षरता वाले जनजातीय समुदायों को शामिल किया गया था। ठीक है, कैसे कैसे थे दोस्तों देखेंगे, जिनकी आबादी या तो घट रही है या फिर स्थिर है, यानी कि बढ़ नहीं रही है उनकी जनसंख्या, और जो पूर्व कृषि प्रौद्योगिकी है उसका उपयोग कर रहे हैं। ठीक है, यानी एग्रीकल्चर के पहले से जो मतलब कितने प्राचीन टाइम का जो वो टेक्नोलॉजी है उसका यूज़ कर रहे हैं, आर्थिक रूप से पिछड़े हैं, साक्षरता कम है। ठीक है, ऐसे समुदायों को इसमें शामिल किया गया है। इन समूहों को जनजातीय समुदायों के बीच कम विकसित के रूप में पहचाना जाता है। यानी जो एस टीज़ हैं वो तो ऑलरेडी इतने पीछे हैं, आपको पता है, पर उनमें भी जो और पिछड़े हुए हैं, ठीक है, जो मोस्ट हैं एकदम, उनको क्या बोल देते हैं दोस्तों, पी वी टी जी। ठीक है, पी वी टी जी बोलते हैं। तो आपको याद रखना कि एस टी से भी इनकी स्थिति जो है वो ख़राब है। वर्ष दो हज़ार छह में भारत सरकार ने पी टी जी का नाम बदलकर पी वी टी जी कर दिया था। पहले इसको पी टी जी बोलते थे, ठीक है, पर बाद में क्या कर दिया, पी वी टी जी कर दिया। तो ये भी आपको याद रखना है। वे दूर दराज और दुर्गम इलाकों में रहते हैं तथा खराब बुनियादी ढांचे और प्रशासनिक सहायता के कारण चुनौतियों का सामना करते हैं। ठीक है, भारत में अट्ठारह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में पचहत्तर पी वी टी जी समुदाय रहते हैं। ये डाटा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ भी चुका है। हर राज्य में नहीं है, टोटल अट्ठारह राज्य में है और कुछ केंद्र शासित प्रदेश में है। ठीक है, कितने हैं इस प्रकार के समुदाय, पचहत्तर समुदाय हैं। ठीक है, ये भी आपको याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है ये। उड़ीसा में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा यहीं पर है पंद्रह, इसके बाद आंध्र प्रदेश में है, फिर बिहार और झारखंड नौ, फिर मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ मिला के सात, तमिलनाडु में छः और केरल और गुजरात में पाँच, पाँच पाँच है मतलब दोनों में। ठीक है, सबसे ज़्यादा कहाँ है दोस्तों, उड़ीसा में है, याद रखना है आपको। और दूसरे नंबर पे आंध्र है, दो याद रखिएगा। शेष समुदाय महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, उत्तराखंड, राजस्थान, त्रिपुरा और मणिपुर में फैले हुए हैं। अंडमान में सभी चार और निकोबार द्वीप समूह में एक जनजातीय समूह पी वी टी जी के रूप में मान्यता प्राप्त है। ठीक है, यानी अंडमान में जो चार ग्रुप्स पाए जाते हैं, चारों के चारों को पी वी टी जी का दर्जा मिला हुआ है, तो ये भी याद रखना है आपको। अब देखते हैं दोस्तों जो क्वेश्चन बना था प्रीलिम्स में दो हज़ार उन्नीस में एक क्वेश्चन आया है, क्या क्वेश्चन है उसको समझते हैं, कैसे सॉल्व करना है वो भी समझते हैं। देखिए, भारत में विशिष्टता असुरक्षित जनजातीय समूह पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स यानी कि पी वी टी जीज के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक कहता है कि पी वी टी जीज देश के अट्ठारह राज्यों तथा एक संघ राज्य क्षेत्र में निवास करते हैं। ठीक है, दूसरा है कि स्थिर या कम होती जनसंख्या पी वी टी जी स्थिति के निर्धारण के मानदंड में से एक है। ठीक है, आपने अभी पढ़ा हुआ तो आपको एक क्वेश्चन खुद सॉल्व करना है दोस्तों। देश में अब तक पचानवे पी वी टी जीज आधिकारिक रूप से अधिसूचित हैं। पी वी टी जीज की सूची में इरुलार और कोंडा रेड्डी जनजातियां शामिल हैं। दोस्तों हमने इस इन चारों पॉइंट्स को हम लोगों ने ऑलरेडी अपने आर्टिकल में डिस्कस किया है। तो इस क्वेश्चन का जो है आप इसको सॉल्व करिए, ठीक है, और इसका आंसर फिर निकालिए क्या होगा। यहाँ पर नीचे में आंसर है, ठीक है, तो इसको ऐसे कट कर देते हैं। फिर फिर पहले आप सॉल्व करिएगा, उसके बाद फिर आंसर आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब अगला जो हमारा आर्टिकल है उसको डिस्कस करते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ दोस्तों देखिए, अगले आर्टिकल पे जाने से पहले जो जनजाति उनसे रिलेटेड जो मेंस के क्वेश्चन आए हुए हैं उनको भी एक बार देख लेते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता के बाद अनुसूचित जनजातियों के प्रति भेदभाव को दूर करने के लिए राज्य द्वारा की गई दो विधिक पहले क्या है, ठीक है। तो आपको बताना है कि सरकार ने कौन कौन से नियम कानून लाए हैं एस टीज़ के लिए। तो जो S T S C act है दोस्तों, एक आपको पता होगा, एक तो वो है, और एक और आप सोच सकते हैं कि और क्या है, S T S C commission को भी बोल सकते हैं आप, और भी है तीन चार है महत्वपूर्ण है। थोड़ा सा ब्रेन स्टॉर्मिंग करिए, पॉइंट्स फिगर आउट करिए, अगर दिक्कत होगी तो कमेंट करेगा, हम लोग फिर आपको मॉडल आंसर भी प्रोवाइड कर देंगे। दूसरा क्वेश्चन देखिए दोस्तों कि क्या कारण है कि भारत में जनजातियों को अनुसूचित जनजातियाँ कहा जाता है। भारत के संविधान में प्रतिस्थापित उनके उत्थान के लिए प्रमुख प्रावधानों को सूचित कीजिए, यानी कि जो भी इनसे रिलेटेड आर्टिकल्स होंगे उनको आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है, उनको लिखना है। ये भी दो हज़ार सोलह क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है दोनों, सॉल्व करिए देखिए। चलिए अब देखते हैं अगला आर्टिकल। इनको तो दोस्तों आप जानते ही होंगे, ये है इटली की जो पी एम है जॉर्जिया मेलोनी, ठीक है। इन्होंने क्या किया है दोस्तों कि जो चाइना है, चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, जिसके बारे में आपको शायद आइडिया होगा क्या है, पहले वो समझ लीजिए। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव ये है दोस्तों कि चाइना क्या कर रहा है कि पूरे वर्ल्ड को, ठीक है, पूरे वर्ल्ड को रोड और फिर जो समुद्र होगा तो वहाँ पे सी पोर्ट्स के माध्यम से जोड़ना चाहता है, ताकि पूरे जो विश्व में जो ट्रांसपोर्ट का एक रास्ता है पूरा बन जाए। लेकिन चाइना सिर्फ इतना नहीं करना चाहता, उसका जो पर्पज़ है वो कहीं ना कहीं दूसरे देशों को दबाने का भी है और ख़ुद महाशक्ति बनने का है, ठीक है। तो जो फ्रांस है वो भी इसमें शामिल था, लेकिन फ्रांस की जो पी एम है उन्होंने क्या किया कि अपने आप को चीन के इस इनिशिएटिव से अलग कर लिया है, ठीक है। और देखते हैं क्या कारण था आखिर। एक तो वो पहले शामिल नहीं हो रहे थे, शामिल हुए तो उसके बाद फिर वो उससे निकल गए, तो कहीं ना कहीं चाइना को बहुत बड़ा झटका लगा है इस चीज़ से, ठीक है। और भारत को उसका क्या लाभ मिल सकता है, कैसे मिल सकता है, यह हमारे I R के लिए इम्पोर्टेंट है। ये चीज़ समझना ज़रूरी है, क्योंकि I R के जो क्वेश्चन बनेंगे दोस्तों इसी टाइप के बनेंगे। तो ये इश्यूज़ को हमको धीरे धीरे क्या है करना है, समझना है। देखिए चीन के बी आर जो बी आर आई से अलग हुआ इटली, उसके बारे में देखते हैं। The Indian express में ये आर्टिकल आया था। चर्चा में क्यों है मैंने आपको बता दिया कि जो अप, अपना इटली है वो इससे बाहर हो गया, ठीक है। इटली का भी आप लोकेशन देख लीजिए दोस्तों कहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर है। इसके बगल में फ्रांस है। फिर यहाँ पे जो सिसिली आइलैंड है इनका, ये भी बहुत मतलब रिमार्केबल लोकेशन है, ठीक है। तो इसको आप मैप में जाके देख सकते हैं। क्या है दोस्तों, ऐसी धीरे धीरे करते करते ना ऐसी ही मैपिंग होगा। आप इकट्ठा एक दिन लेके बैठेंगे तो सब आपस में दिमाग में फिर मिक्स हो जाता है, हो नहीं पाता है। चलिए देखते हैं कि इटली क्यों हटा है इससे। तो पहला तो कारण है दोस्तों कि आर्थिक असंतुलन, क्योंकि इटली जब इसमें शामिल हुआ था, ठीक है, तो वो दस वर्षों में तीन बार बंदी से बचने के लिए क्या किया, ये सोचा कि इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर हम लोग निवेश करेंगे तो मार्केट में पैसा जाएगा और इन्फ्लेशन बढ़ेगा, तो मंदी की समस्या से समाधान मिलेगा। हालांकि इससे कुछ खास हुआ नहीं, बल्कि इटली का जो खुद का बजट था वो हिल गया, ठीक है। दूसरा देखेंगे भू राजनीतिक पुनर् जो पुनर्संरेखण है, इसका मतलब है कि इटली जो है दोस्तों यूरोप का है, यूरोप में आता है, ठीक है, और यूरोप और चाइना का थोड़ा सा रिलेशन अच्छा है नहीं, तो कहीं ना कहीं अपने आसपास के क्षेत्र के देशों के साथ अपना रिलेशन मेंटेन करने के लिए भी इटली का जो झुकाव है वो यूरोपीय देशों की तरफ है, और इसीलिए वो चाइना से थोड़ा सा अब दूरी बना के रखना चाहता है, ठीक है। तीसरा देखेंगे तो पश्चिमी सहयोगियों के साथ गठबंधन। वही बात है कि जो जी सेवन टाइप के देश हैं उनमें क्या है, इनका रोल बहुत ज़्यादा है इटली का, ठीक है। तो वहाँ पर भी उनको जवाब देना पड़ता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कि भाई एक तरफ जब जी सेवन के सब लगभग सारे मेंबर्स इस इनिशिएटिव को सपोर्ट नहीं कर रहे तो आप अकेले क्यों कर रहे हैं। तो क्या है उनको भी कहीं ना कहीं इस चीज़ का नुकसान उठाना पड़ेगा फिर आगे। इसीलिए क्या है कि इटली ये चीज़ को भी ध्यान में रख कर के चल रहा है। बाकी देखेंगे नकारात्मक प्रेस एवं ऋण संबंधी चिंताएं। जो दोस्तों ये जो चाइना का प्रोजेक्ट है ना, इसमें सबसे बड़ा दिक्कत क्या है ना कि चाइना आपको बहुत सारा लोन दे दे रहा है कि आप हमसे लोन लीजिए और फिर आराम से डेवलपमेंट करिए, लेकिन लोन आपको बाद में पटाना भी है। अगर आप लोन नहीं पटाएंगे तो चाइना फिर क्या करता है कि बोलता है कि ठीक है आप हमको ये अपनी किसी एक जगह को लीज़ पे दे दीजिए। जैसे आप श्रीलंका में देखेंगे तो श्रीलंका में क्या किया, वही किया है कि बहुत सारा पैसा दे दिया उनको, फिर वो पैसा चुका नहीं पाए, तो हम्बनटोटा पोर्ट वगैरह जो है ये सबको वो नाइन्टी नाइन ईयर्स के लिए दोस्तों लीज़ पे ले लिया है। सोचिए अब वो लगभग सौ साल तक वहीं रहने वाला है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं ऋण जाल, ठीक है, डेट ट्रैप बोलते हैं। फिर उनका जो वित्तीय संव्यवहार है उसमें पारदर्शिता भी नहीं है, वो खुल के इस चीज़ को बता भी नहीं रहा है कि क्या है, कितना खर्चा होगा, कैसे होगा, है ना, सब कुछ अपने अपने में कर रहा है। तो ऐसे में दोस्तों कोई भी स्वतंत्र राष्ट्र उनके साथ जुड़ के काम करने के लिए फिर उनकी इच्छा वहाँ से ख़त्म हो जाती है, क्योंकि उन नेताओं को भी अपने देश की जनता को जवाब देना पड़ता है।
और देखिए आगे कि भारत का अब इटली से कैसा रिलेशन है, क्योंकि वो चीज़ जो है उससे क्वेश्चन शायद ही बनेगा कि इटली उससे क्यों अलग हो गया, और बनेगा तो छोटा सा उसमें आपको दो चार पॉइंट लेके ख़त्म कर देना है। पर क्वेश्चन जो बनता है I R में बनता है कि रिलेशन के ऊपर कि इटली का संबंध कैसा है भारत के साथ में, है ना, ये सब चीज़ इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो इस पर फोकस मेन करना है हमको। तो देखिए पहले ऐतिहासिक और सांस्कृतिक संबंध है, कैसे है भारत और इटली व्यापार मार्गों तथा सांस्कृतिक आदान प्रदान के माध्यम से ऐतिहासिक संबंधों के साथ हजारों हजारों वर्ष पुराने प्राचीन संबंध है, ठीक है। रविन्द्रनाथ टैगोर एवं महात्मा गांधी जैसे व्यक्ति जो हैं इटली के साथ उल्लेखनीय वार्ता की, जिसमें द्विपक्षीय संबंधों को ऐतिहासिक बनाने में योगदान मिला है। यानी कि रविन्द्रनाथ टैगोर और महात्मा गांधी, इनके समय से ही इटली के साथ ये जो संबंध है उसको मेंटेन किया जा रहा है, जो कि आधुनिक संबंध है। बाकी प्राचीन संबंध तो अलग ही हैं, जो सांस्कृतिक संबंध है हमारे, ठीक है। फिर द्विपक्षीय संबंधों को लेकर के कुछ विफलताएं रही है, जैसे कि इतालवी मामला। अब इस ये भी थोड़ा सा दोस्तों मामला जो है जानना ज़रूरी है आपको। आप एग्ज़ाम में बस इतना लिखिए कि इतावली नौसैनिक मामला, एग्जामिनर समझ जाएगा कि आपको आइडिया है, पर आपको पता होना चाहिए मैटर क्या हुआ था। मैटर यह था कि देखिए दो हज़ार बारह में क्या हुआ कि केरल के तट पे भारतीय जो मछुआरे थे उनके आरोपी दो इतावली नौसैनिकों को के मामले के चक्कर में क्या हुआ कि पूरा टेंशनबाजी हो गया। हुआ यह था कि जो इटली के वो हैं नौसैनिक हैं, उन लोग क्या किए थे, भारतीय मछुआरों की हत्या का आरोप उन पर लगा था, ठीक है। और ये जो मुद्दा है राजनीतिक और विधिक रूप से पड़ गया, जिसमें दे, देशों के बीच राजनयिक संबंध पे भी इसका प्रभाव पड़ा। फिर लास्ट में क्या हुआ अभी दो हज़ार इक्कीस में कि इटली जो है भारत को प्रतिपूर्ति किया है उस चीज़ का, ठीक है, जो भी चीज़ है कि खुद से आके कंपनसेशन देना और चीज़ों को मामले को सेटल करना, क्योंकि अब क्या है कि इंडिया भी जितना तेज़ी से आगे बढ़ रहा है वर्ल्ड लेवल पे, तो कहीं ना कहीं बाकी देश भी चाहते हैं कि भारत के साथ संबंध थोड़ा ठीक ठाक बना रहे। फिर अगस्ता वेस्टलैंड आरोप क्या है, तो देखिए अगस्ता वेस्टलैंड सौदे के संबंध में भ्रष्टाचार के आरोप ने संबंधों को और अधिक तनावपूर्ण बना दिया। एक प्रमुख रक्षा व्यवहार में अनैतिक संव्यवहार तथा भ्रष्टाचार की जांच के कारण इटली और भारत दोनों में विधिक विवाद उत्पन्न हुआ, ठीक है। फिर अनुबंध रद्द होने तथा विधिक कार्रवाई के बावजूद इतावली, ये जो इतालवी है ना दोस्तों, थोड़ा इटली हो गया, न्यायालयों ने अपर्याप्त साक्ष्यों के कारण सभी आरोपों से खारिज कर दिया था। लेकिन फिर भी यहाँ पे आप देखेंगे तो दोनों मुद्दे हैं जो टेंशनबाजी के लिए पर्याप्त थे, ठीक है। तो इसको आपको याद करके रख लेना है।
फिर देखें आगे तो ठीक है, रिलेशन में जो भी दिक्कतें आई तो उसके बाद हमारे तरफ से क्या कोशिश रही है रिलेशन को आगे लेके जाने का। तो सबसे पहले दोस्तों राजनयिक सहभागिता है कि संबंधों को सुधारने के प्रयास लगभग वर्ष दो हज़ार अट्ठारह के आसपास शुरू हो गए थे, ठीक है, यानी कि ये भी प्राइम मिनिस्टर मोदी के टाइम का ही काम है। दोनों देशों ने अधिकारियों के बीच हुए आधिकारिक दौरे, सांस्कृतिक आदान प्रदान एवं उच्च स्तरीय सहभागिता का उद्देश्य संबंधों का पुनर्निर्माण करना था, ठीक है, यानी कि चीज़ों को वापस से धीरे धीरे सेट करें। फिर सामरिक साझेदारी में क्या था कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के लिए भारतीय प्रधानमंत्री की इटली यात्रा तथा उसके बाद इतालवी नेताओं के साथ वार्ता ने महत्वपूर्ण कीर्तिमान स्थापित किए हैं, ठीक है। ये सब भी जी ट्वेंटी के टाइम की बात है, इक्कीस में हुआ था सब चीज़, ठीक है। रक्षा, व्यापार व प्रौद्योगिकी जैसे विभिन्न क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करते हुए द्विपक्षीय समझौते एवं सामरिक सा, जो साझेदारी थी वो स्थापित की गई, ठीक है। यानी कि जो जी ट्वेंटी का रोल है उसको भी आप यहाँ पे दिखा सकते हैं। फिर आर्थिक सहयोग क्या रहा है दोस्तों, जो द्विपक्षीय व्यापार है उसमें मतलब ठीक ठाक तरीके से वृद्धि हुई है। इटली यूरोपीय संघ के भीतर भारत के लिए एक प्रमुख व्यापारिक भागीदार बन के उभरा है, ठीक है। तो जो इंडिया का जो मार्केट है वो अब धीरे धीरे बड़ा हो रहा है ना। रक्षा और प्रौद्योगिकी के सहयोग सहित आर्थिक सहयोग पर बल देने के लिए बल देने से जो संबंध है हमारे वो मजबूत हो रहे हैं। फिर जो चीन के साथ जुड़ाव पर पुनर्विचार है कि भारत और इटली दोनों दोनों क्या चीन के साथ अपने संबंधों का पुनर्मूल्यांकन कर रहे हैं अभी, खास करके जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इसके संबंध में, ठीक है। आर्थिक असंतुलन तथा अधूरी अपेक्षाओं से प्रेरित बी आर आई पर इटली का पुनर्विचार क्षेत्रीय चिंताओं के कारण बी आर आई के प्रति भारत के विरोध के अनुरूप है, यानी भारत का भी जो चिंता था लगभग वैसी चिंता इटली भी जाहिर कर रहा है इस चाइनीज चाइनीज़ प्रोग्राम के बारे में, ठीक है। तो हमारे लिए अच्छा है दोस्तों कि यूरोप में हमारा एक एलाइज बन रहा है, ठीक है, जो हमको चाइना के मामले में सपोर्ट करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों। इसके बाद अगर आप देखें कि इसके अलावा भी और क्या क्या है सहयोग के मामले में, देखिए स्पेस टेक्नोलॉजी के मामले में सहयोग अच्छा हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो हेलियोफिजिक्स है ये सौर मंडल पर सूर्य के प्रभाव का अध्ययन करना है, तो ये संयुक्त कार्यक्रम है। तो बहुत बड़ी बात है कि दो अलग अलग स्पेस एजेंसी मिल करके एक अपना प्रोग्राम लॉन्च कर रही है। फिर आतंकवाद के विरोध के लिए ये दोनों एक साथ खड़े हुए हैं, ठीक है। और देखेंगे आप तो आतंकवाद निरोध पर भारत इटली संयुक्त कार्य समूह भी बना हुआ है, ठीक है। फिर क्षेत्रीय सहयोग और कनेक्टिविटी के मामले में देखें तो भारत एवं इटली ने आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे पर गठबंधन और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, ठीक है, इस तरीके के जो नए अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उसकी क्षमता को स्वीकार किया है। और भारत जो है इंटरनेशनल सोलर अलायंस के जो सार्वभौमिकरण की अब सब उसमें शामिल हो सकते हैं, भारत ने किया, तो इसमें जो है इटली का स्वागत भी किया गया कि आप भी आइए और हमसे जुड़िए और हमारे साथ काम करिए, ठीक है।
फिर दोस्तों निष्कर्ष के लिए आप देखेंगे आगे क्या है, तो कुछ देखिए I R का जो भी आप कंक्लूज़न लिखिए, प्रोग्रेसिव लिखिए, और ये चीज़ दिखाइए कि इंडिया महाशक्ति बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है, ठीक है। और उसमें क्या है कि इटली भी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ठीक है। इटली के बी आर आई से बाहर हो जाने के बाद हो जाने के साथ भारत और इटली के बीच आर्थिक सहयोग बढ़ने की संभावना है। दोनों देश प्रौद्योगिकी, विनिर्माण, नवीकरणीय ऊर्जा, फार्मास्यूटिकल्स एवं बुनियादी ढांचे के विकास जैसे क्षेत्र में व्यापार, निवेश तथा संयुक्त उद्यम के रास्ते तलाश सकते हैं, ठीक है। भारत और इटली रक्षा, साइबर सुरक्षा, आतंकवाद विरोधी एवं समुद्री सुरक्षा सहित विभिन्न क्षेत्रों में अपनी रणनीतिक साझेदारी को बढ़ा सकते हैं। रक्षा उत्पाद, संयुक्त सैन्य अभ्यास और सूचना साझाकरण के सहयोगात्मक प्रयास सुरक्षा संबंधों को मजबूत कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक दोस्तों चीज़ें समझ में आ रही होंगी आपको। देखिए दोस्तों ये हमारा जो थंबनेल वाला था, लास्ट में हमने इसको डिस्कस भी कर लिया है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देखिए प्रीलिम्स को ना ज़्यादा दिन नहीं बचा है, लगभग वन सिक्सटी डेज़ के आसपास बचे हुए हैं। तो आपने करना क्या है, आपने करना सिंपल सही है दोस्तों अब कि अब जैसे जैसे एग्ज़ाम करीब आ रहा है आपको ना मेंस से अब प्री के तरफ पे शिफ्ट होना है, ठीक है। पी टी के तरफ आपको जाना है, एक काम ये करना है। और दूसरा काम ये दोस्तों कि जो भी करंट अफेयर्स आप फॉलो करते हैं ना उसको रेगुलर बेसिस पे करिए, ठीक है, ताकि ऐसा ना हो जब एग्ज़ाम का टाइम आए तो आप मैगज़ीन लेके बैठे हैं तो मैगज़ीन पे आपको आधा चीज़ तो ऐसा होता है कि वो समझ में नहीं आता है, खास करके हिंदी मीडियम में दिक्कत होता है कि इतना खतरनाक ट्रांसलेशन होता है दोस्तों कि फिर समझना ख़राब हो जाता है, दिमाग ही ख़राब हो जाता है उस समय। तो आपको आइडिया रहेगा कि क्या चीज़ें चली है साल भर न्यूज़ में, तो मैगज़ीन आपके लिए करना थोड़ा आसान हो जाएगा। और आपको इसके pdf तो telegram चैनल पर मिल ही जाएंगे, तो आप डायरेक्ट वहाँ से भी पढ़ सकते हो ये सब चीज़ को। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ पर जा कर के चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा और फिर वहाँ से आप अपना बाकी जो है pdf डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हमारी। Have a good day.